नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। मैं हूं आपके साथ शिवानी भदौरिया और आप देख रहे हैं हमारा यूपी बुलेटिन। उत्तरप्रदेश की राजधानी लखनऊ में आज बारिश की संभावना है। यही नहीं, शनिवार शाम को भी लखनऊ में अच्छी बारिश हुई थी। इसके साथ ही शहर में 20 से 25 किलोमीटर की रफ्तार से हवा चलने का दौर भी शुरू हो गया। तेज हवा चलने से लोगों को उमस से राहत मिलती नजर आ रही है। वहीं लखनऊ मौसम विभाग के मुताबिक शनिवार को राजधानी लखनऊ समेत पूर्वी उत्तर प्रदेश और पश्चिमी उत्तर प्रदेश के ज्यादातर जिलों में बारिश देखने को मिली है। आज कहीं-कहीं पर गरज चमक के साथ बारिश होगी। आज दिन भर रुक-रुक कर बारिश होने का पूर्ण अनुमान है। यही नहीं, आज पूरा दिन प्रदेश के ज्यादातर जिलों में काले बादल छाए रहेंगे, तेज हवा भी चलेगी। नोएडा के सेक्टर 78 में स्थित नोएडा प्राधिकरण द्वारा वेद वन पार्क का निर्माण किया गया है। उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ के द्वारा 25 जून को इसका उद्घाटन किया गया था। यहाँ पर लेजर शो रोजाना 8 बजे दिखाया जाता है, जिसको देखने के लिए सैकड़ों की तादाद में लोग आते हैं। वहीं नोएडा के सेक्टर 78 में इमारतों के बीच नोएडा प्राधिकरण ने एक बड़ी सौगात यहाँ के निवासियों को दी है। 28 करोड़ की लागत से वेदवन पार्क को तैयार किया गया, जिसमें वेदों की जानकारी दी जाएगी। यहाँ वेदों के बारे में जानकारी देने वाला भारत का पहला अनूठा पार्क है। ये वेदवन पार्क 12 एकड़ के क्षेत्र में बनकर तैयार हुआ है। सीएम योगी ने 25 जून को वेदवन पार्क को जनता को सौंप दिया था। इस बात पर चार वेदों के आधार पर अलग-अलग जोन बनाए गए हैं। आपको बता दें, वेद विश्व के सबसे प्राचीन साहित्य और इन्हें भारतीय संस्कृति के आधार पर माना जाता है। टीवी कलाकार गुरमीत चौधरी अपनी पत्नी और एक्ट्रेस देबीना बनर्जी के साथ बेटी का मुंडन कराने के लिए बनारस पहुंचे। बेटी का मुंडन कराने के बाद दोनों ने गंगा के घाट से सोशल मीडिया पर तस्वीरें शेयर की। गुरमीत चौधरी और देबीना टीवी इंडस्ट्री के पावर कपल माने जाते हैं। वहीं इसके बाद शाम को दोनों ने दशाश्वमेध घाट पर होने वाली गंगा आरती में भी शामिल हुए। दोनों ने मां गंगा का विधि विधान से पूजन किया, गंगा आरती भी देखी। इस दौरान अपने चहेते कलाकारों की एक झलक पाकर फैंस की खुशी का भी ठिकाना नहीं रहा। लोगों में सेल्फी लेने की होड़ मची रही। जहां गुरमीत चौधरी ने कहा कि 2019 में बनारस आया था, तब और आज में काफी बदलाव हुआ है। पहले बाबा विश्वनाथ मंदिर में दर्शन को काफी समस्या होती थी, अब तो एकदम आराम है। देबीना ने कहा कि काशी अब बहुत बदल गई है, यहाँ आकर बहुत अच्छा लगा है। प्रदेश के किसानों को हाईटेक बनाने के लिए सरकार लगातार प्रयास कर रही है। इसी कड़ी में सरकार यूपी के रायबरेली जनपद में हाईटेक नर्सरी को निर्माण कर रही है, जो लगभग पूरा हो चुका है। इसके बनने से किसानों को उन्नतशील किस्म की सब्जियों और फलों के पौधों के लिए भटकना नहीं पड़ेगा। अब ये सभी पौधे जनपद में ही मिल जाएंगे। इसी के साथ ही पड़ोसी जनपद के किसानों को भी इसका लाभ मिलेगा, जहां पर उन्नति प्रजाति के पौधे किसानों को आसानी से मिल जाएंगे। वहीं यहां पर सभी प्रकार के उन्नत प्रजाति के पौधे किसानों के लिए उपलब्ध रहेंगे, जिससे वह अच्छे से अच्छा उत्पादन कर खासा मुनाफा भी कमा सकें। यहाँ पर सब्जियों और फलों की लगभग दर्जनों प्रजाति के पौधे मिलेंगे। यूपी के सरकारी अस्पतालों में स्वास्थ्य सुविधाओं को बेहतर करने का लाख दावा करे, लेकिन कुछ ऐसी खामियां सवालिया निशाने स्वास्थ्य विभाग पर खड़ा कर देती हैं। ऐसी कुछ तस्वीरें जनपद के जिला अस्पताल अमेठी की हैं। जिला अस्पताल में आज तक महिला डॉक्टर की तैनाती नहीं हो पाई है। जिला अस्पताल में महिला डॉक्टर की तैनाती न होने के कारण महिलाओं को इलाज के लिए प्राइवेट हॉस्पिटल का सहारा लेना पड़ रहा है, जिसके कारण उन्हें ज़्यादा पैसे खर्च हो रहे हैं। वहीं हैरान कर देने वाली ये बात है कि कई बार इसके प्रचार भी किया जाता है, लेकिन आज तक शासन से सिर्फ आश्वासन मिला है, कोई ठोस कदम इस समस्या पर नहीं उठाया गया। ऐसे में महिलाओं को इलाज के लिए काफी समस्या का सामना करना पड़ रहा है। वहीं अब विभागीय अधिकारी इस समस्या पर शासन का हवाला देकर बचते हुए नजर आ रहे हैं। बलिया जिला अस्पताल में हेल्थ एटीएम का शुभारंभ पूर्व प्रधानमंत्री के पुण्यतिथि पर परिवहन मंत्री दयाशंकर ने किया है। प्रदेश के परिवहन मंत्री दयाशंकर ने कहा कि जिला अस्पताल में हेल्थ एटीएम का प्रारंभ कर दिया गया है। अब किसी भी बीमारी का 10 सेकंड के अंदर पता चल जाएगा और बहुत ही सार्थ पहल बलिया में हुआ है। वह हेल्थ एटीएम की शुरुआत के दौरान मंत्री ने अपने चुनावी माहौल को भी याद किया। डॉक्टर से कहा, मैं समर्थन मांगने आया था, आप लोगों से मैंने पूछा कि मरीज को क्यों रेफर कर दिया जाता है, तब आपने लोगों से कहा कि बवाल होने लगता है, इसलिए रेफर करना पड़ता है। मंत्री ने कहा कि योगी और मोदी की सरकार है, अब बवाल नहीं होगा। प्रयागराज में अगले साल होने वाले महाकुंभ की तारीखों का ऐलान हो गया। इसकी शुरुआत 13 जनवरी 2025 से होगी। संगम की रेती पर महाकुंभ का मेला 45 दिन तक चलेगा। देश ही नहीं बल्कि पूरी दुनिया से आए श्रद्धालु आस्था की डुबकी लगाने संगम आएंगे। वहीं महाकुंभ की तैयारी को लेकर 13 अखाड़ों के साथ अफसरों की पहली बैठक मंडलायुक्त कार्यालय में शनिवार को हुई। इसमें शाही स्नान पर्वों की तारीख पर सहमति बनी। साथ ही महाकुंभ का पहला स्नान पर्व 13 जनवरी के दिन होगा, जबकि पहला शाही स्नान 14 और 15 जनवरी को मकर संक्रांति पर होगा। 29 जनवरी को मौनी अमावस्या पर दूसरा शाही स्नान होगा। 3 फरवरी को बसंत पंचमी पर तीसरा और आखिरी शाही स्नान होगा। तो वहीं 12 फरवरी को माघी पूर्णिमा और 26 फरवरी को महाशिवरात्रि के आखिरी मुख्य स्नान पर्व के साथ महाकुंभ का समापन हो जाएगा। बागपत में रुक रुक कर हो रही बरसात से जनजीवन पूरी तरह अस्त व्यस्त हो गया। बरसात से जगह जगह जल भराव हो गया। वहीं बागपत में हाईवे पर जल भराव देखने को मिला है। सिसाना गांव के पास हाईवे पर 3 से 4 फीट पानी भरा है और वहां रेंगते हुए नजर आ रहे हैं। स्थानीय लोगों ने इसका वीडियो भी बना लिया और सोशल मीडिया पर वायरल भी कर दिया। वहीं उत्तर प्रदेश के बागपत में पिछले करीब 8 घंटे से रुक रुक कर लगातार बरसात हो रही है। बरसात का किसानों को भरपूर लाभ मिल रहा है, लेकिन लगातार हो रही बारिश से जनजीवन पूरी तरह अस्त व्यस्त हो गया है। लोगों को रोजमर्रा के कामों के लिए करने में दिक्कतें आ रही हैं। अब सबसे बड़ी समस्या राहगीरों के लिए बन गई है, जहां मुख्य मार्गों पर जल भराव भी हो गया है। अयोध्या में राम मंदिर के फर्स्ट फ्लोर का निर्माण कार्य शुरू हो गया है।
भूतल का छत बनने के बाद पहले तले के ऊपर खंभे आदि बनाए जा रहे हैं। इसी बीच भूतल पर गर्भगृह के फर्श का निर्माण होना है। जनवरी 2024 में 15 से 24 तारीख के बीच बन रहे भव्य मंदिर में रामलला की प्रति प्राण प्रतिष्ठा होनी है। इससे पहले राम मंदिर ट्रस्ट इसकी तैयारी में जुट गया है। वहीं श्री राम जन्मभूमि तीर्थ क्षेत्र ट्रस्ट के सदस्य डॉक्टर अनिल मिश्र ने कहा है कि आज जारी सभी तस्वीरें राम मंदिर के पहले तले की हैं। ट्रस्ट समय से पहले अपने कार्य को पूरा करने के लिए निरंतर प्रयासात कर रहा है। साथ ही राम जन्मभूमि तीर्थ क्षेत्र ट्रस्ट ने राम मंदिर के फर्स्ट फ्लोर की तस्वीरें साझा की हैं। फर्स्ट फ्लोर पर निर्माण की पहली तस्वीरें राम भक्तों से साझा की गई हैं। राम मंदिर के फर्स्ट फ्लोर पर निर्माण की मनमोहक तस्वीरें राम भक्तों को मन मोह रही हैं। राम जन्मभूमि तीर्थ क्षेत्र ट्रस्ट समय समय पर अपने सोशल मीडिया अकाउंट पर राम भक्तों को राम मंदिर का अपडेट देती हुई दिखाई देती है।